Hi, welcome to teach simply. आज हम समझेंगे NEWTONS UNIVERSAL LAW OF GRAVITATION। बड़ा बोरिंग है, इसकी जगह अट्रैक्शन लिख देते हैं। हाँ, अब मजा आएगा, अट्रैक्शन। अच्छा, आपके दोस्त तो होंगे, बहुत सारे हैं, कोई खास दोस्त भी होगा आपका, तो आपका दोस्त आपको आकर्षित करता होगा, अट्रैक्ट करता होगा। क्यों करता है? आपके दोस्त के अंदर कुछ क्वालिटीज होंगी जो आपको अच्छी लगती होंगी। हो सकता है वो हमेशा आपकी मदद करता हो, हो सकता है वो अच्छा गाता हो या गाती हो, हो सकता है वो सुंदर हो, हो सकता है उसके पास कोई बहुत अच्छी साइकिल हो, हो सकता है कि आप दोनों का फेवरेट सॉन्ग एक ही हो। तो आपका दोस्त आपको क्या करता है? अट्रैक्ट करता है। और किस लिए अट्रैक्ट करता है? क्योंकि उसके अंदर कुछ क्वालिटीज हैं। तो ये हो गई दोस्तों के बीच में अट्रैक्शन, फ्रेंडशिप की क्वालिटीज। तो ये जो अट्रैक्शन है, इसी की वजह से आपकी फ्रेंडशिप होती है कि नहीं होती है? तो आप दोनों के बीच में फ्रेंडशिप है, हम उसे एफ से लिख देते हैं। तो आप दोनों के बीच में जो फ्रेंडशिप है वो कब बढ़ेगी, कब मजबूत होगी? वो लाइकिंग पे डिपेंड करती है और डिसलाइक पर, है ना? क्या आप पसंद करते हो और क्या आप नापसंद करते हो, इसी पे आपकी फ्रेंडशिप डिपेंड करती है। तो हम यहाँ ऊपर लाइकिंग लिख देते हैं और नीचे डिसलाइकिंग लिख देते हैं। तो ये हमने आपकी फ्रेंडशिप की एक इक्वेशन बना दी है। तो अब हम फ्रेंडशिप इसकी और इसकी देखते हैं। अब आप बोलेंगे क्या मजाक कर रहे हो सर, इनके बीच में भी दोस्ती हो सकती है। भाई इनके बीच में भी दोस्ती हो सकती है, यकीन नहीं आता ना तो देख लीजिए। आप भी अपनी दोस्ती को एक्सप्रेस करते हो, कैसे करते हो? लिख कर करते हो, मुस्कुरा कर करते हो, हंस कर करते हो, चैटिंग से करते हो या इशारों में ही कर लेते हो। ऐसे ही ये भी अपनी दोस्ती को, अपनी फ्रेंडशिप को एक्सप्रेस करते हैं। तो ये कैसे एक्सप्रेस करते हैं? इनका तरीका थोड़ा अलग है, आपको सुनकर बहुत मजा आएगा। ये दोनों की दोस्ती अगर मजबूत हो, अगर इनके बीच में अट्रैक्शन बहुत ज्यादा हो, तो ये एक दूसरे को खींचते हैं, एक दूसरे के ऊपर फोर्स डालते हैं। तो यहाँ फोर्स लिख देते हैं। और इनकी दोस्ती किस पर डिपेंड करती है? इनकी दोस्ती डिपेंड करती है कि ये कितने भारी हैं, इनका अमाउंट ऑफ मैटर कितना है, यानी कि इनका मास। तो बड़े वाले का मास कैपिटल एम और छोटे वाले का मास स्मॉल एम। और ये किस चीज को नापसंद करते हैं? ये दूरी को नापसंद करते हैं। आप भी तो दोस्तों के बीच में दूरी को नापसंद करते हो। अगर ये एक दूसरे से दूर चले जाए तो इनकी दोस्ती, इनके बीच का अट्रैक्शन कम हो जाता है, यानी एक दूसरे के ऊपर कम फोर्स डालते हैं। तो इस डिसलाइकिंग को हम आर स्क्वायर लिख देते हैं, क्यों, ठीक है ना? तो दूरी बढ़ गई तो अट्रैक्शन कम हो गया।
यानी दूर होने से दो बॉडीज एक दूसरे को कम ताकत से खींचती हैं। यही तो GRAVITATION फोर्स है। तो ये GRAVITATION फोर्स किस पे डिपेंड करता है? इन दोनों के मासेस पे ये कितने भारी है और इन दोनों के बीच की दूरी, यानी कि अगर दूरी कम होगी तो दोनों के बीच फ्रेंडशिप बढ़ेगी, फोर्स बढ़ेगा। आर की वैल्यू कम होगी तो फोर्स की वैल्यू बढ़ेगी। आर दूरी को बता रहा है और आर की वैल्यू अगर बढ़ गई तो फोर्स की वैल्यू कम हो जाएगी। कि आर बड़ा है, आप बड़े नंबर से डिवाइड कर रहे हैं अब। तो ये बड़ी बॉल है और ये छोटी बॉल है, तो ये बड़े का सेंटर है और ये छोटे का सेंटर है और ये इन दोनों के बीच की दूरी, इसे आर से लिख देते हैं। ये बड़ा एम और ये छोटा एम। अब जो ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन दिख रहा है इसे हम हटा देते हैं। तो अब इसे इक्वल टू करने के लिए हमें किसी चीज से इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और अब हम इसे जी लिख देते हैं। ये जी क्या है? ये है यूनिवर्सल GRAVITATION कांस्टेंट और इसकी वैल्यू कैवेंडिश नाम के बहुत बड़े वैज्ञानिक ने निकाली, जो बहुत ही शर्मीले थे, किसी से बात नहीं करते थे। और इसकी वैल्यू है 6.67 into ten raised to power minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर, जो यूनिवर्स में कोई भी दो बॉडीज के बीच का कांस्टेंट है। ठीक है, तो ये हो गया जी। तो यही UNIVERSAL LAW OF ATTRACTION है, यानी GRAVITATION है। तो ये डिपेंड करता है मास पे, बड़ा एम बड़े मास के लिए, छोटा एम छोटे मास के लिए, और दोनों के बीच की दूरी, जितना कम दूरी उतना फोर्स ज्यादा, और जितनी ज्यादा दूरी उतना कम फोर्स। तो अब हम उसकी एक डेफिनेशन सुन लेते हैं कि the force between two bodies is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to square of the distance between them. I hope it wasn't boring at all. Thank you.